अम, कहाँ गया? ओके, तो हम यहाँ पर रुके थे। हिंदी में कहाँ था? हम्म, हमने कुछ प्रलोभनों, ये मैंने लास्ट सेशन में इसको पढ़ा था पर हिंदी में पढ़ देती हूँ। हमने कुछ प्रलोभनों के बारे में बात की है जिनमें से अधिकांश या संबंध या तो अहंकार या अधिकता से है। उन कार्यों के लिए अपने संबंधों, अपनी बातचीत और अपने निजी व्यवहार को देखें जो आपने अपने सबसे गहरे दृष्टिकोण के अनुरूप नहीं है। आ, आपके अपने सबसे गहरे दृष्टिकोण के अनुरूप नहीं है। क्योंकि आप मानसिक अभिवादन की तुलना में एक उपकरण के रूप में एक कमजोर स्थिति में हैं, इसलिए आपके लिए नैतिक व्यवहार के संदर्भों में सोचना अच्छा है ताकि आप अपने आप को अनावश्यक कठिनाइयों का कारण न बने। आपको अपनी कमियों को पहचानने और स्वीकार करने के लिए खुद को मजबूर करना पड़ सकता है। ये कहना कहीं अधिक आसान है कि आप पर किसी व्यक्ति या किसी चीज, ऐसी चीज द्वारा हमला किया जा रहा है जो आपसे नफरत करती है, क्योंकि आप प्रकाश के संदेशवाहक, एक मिनट, मैंने स्क्रीन शेयर किया, हाँ, हम्म, संदेशवाहक हैं। हमले की जिम्मेदारी लेने की तुलना में ये स्वीकार करते हुए कि आपने खुद को उस स्थिति में रखा है जिसमें आप अभी भी अभी हैं, कुछ चूक या कार्रवाई या विचार के कमीशन से हैं, मतलब उसकी वजह से है। आप अकेले नहीं हैं यदि आप लेकिन मैंने तो कुछ नहीं किया है कहकर समय बर्बाद कर रहे हैं। आपने शायद बहुत कम किया है। हालाँकि जो कुछ भी प्रश्न के लिए जगह छोड़ता है वह नकारात्मक अभिवादन देने के लिए पर्याप्त हो सकता है। जितना कठिन आप प्रकाश के लिए काम करना चाहते हैं और जितना अधिक आप करना चाहते हैं इस ग्रह की मदद करें, आपको अपनी निजी और सार्वजनिक विचारों और रिश्तों से संचालन में जितनी अधिक सावधानी बरतनी चाहिए, उतनी अधि- सा, अधिक सावधानी बरतनी चाहिए। इससे कोई फर्क नहीं पड़ता कि कोई और आपके बारे में क्या सोचता है आध्यात्मिक अर्थों में। आप अन्य लोगों की राय के लिए जिम्मेदार नहीं हैं। यदि आप तत्व मीमांसा और नैतिकता में जो उच्चतम और सर्वोत्तम जानते हैं उसके अनुसार कार्य कर रहे हैं, और यदि आपका जीवन आपकी सोच और आपके कार्य के बराबर है, तो आपने मानसिक अभिवादन के कारण को समाप्त कर दिया है। बेशक यदि आप इस समय भौतिक शरीर में मानव और ग्रह पर हैं, तो आप शायद आदर्श ईश्वर प्राप्त प्राणी बनने में सफल नहीं हुए हैं। बस कोशिश करते रहो। I don't think इसको समझाने की जरूरत है, ये तो आपको समझ में आ ही गया होगा। जब आप भय या क्रोध के साथ मानसिक अभिवादन का जवाब देते हैं, तो आप नकारात्मक रूप से उन्मुख संस्थाओं को ठीक वही दे रहे हैं <laughs> जो वो चाहते हैं। जितना अधिक आप डरते हैं, जितना अधिक आप संघर्ष करते हैं और जितना अधिक आप क्रोधित होते हैं, उतना ही आपके ध्यान पर उनकी पकड़ मजबूत होगी और आप उनके अभिवादन के बारे में उतना ही कम कर पाएंगे। नकारात्मक पथ पर चलने वालों के लिए नकारात्मक भावनाएं मधुर होती हैं। यह हमें पीछे की ओर ओर लग सकता है, हमें पीछे की ओर लग सकता है, लेकिन नकारात्मक ध्रुवी ध्रुवीयता के संबंध में लिया गया भय और क्रोध काफी सामान्य है। और जितना अधिक भय और क्रोध आप एक नकारात्मक उन्मुख इकाई के प्रति महसूस करते हैं, उतना ही उस इकाई को लगता है कि आपने उसके काम की प्रशंसा <laughs> की है। You are not alone if you find yourself wasting time by saying, but I have done nothing. You probably have done very little, yes. However, anything which leaves room for question may be enough to let in negative greeting. The harder that you want to work for light and the more you want to help this planet, the more care you must take in the conduct of your own private and public thoughts and relationships. It does not matter what anyone else thinks of you in the spiritual sense. You are not responsible to other people's opinions if you are acting accordingly to the highest and best that you know in metaphysics and ethic. And if your life equals your thinking and your work, you have eliminated the cause of psychic greeting. Of course, if you're human and on the planet in a physical body at this time, you have probably not succeeded in becoming the ideal God realized being. Just keep trying. When you respond to psychic greeting with fear or anger, you are giving negatively oriented entities precisely what they want. The more you fear, the more you struggle, and the more you rage, the tighter will be their grip upon your attention and the less you will be able to do about their greeting of you. To those upon the negative path, negative emotions are sweet. It may seem backward to us, but taken in terms of negative polarity, fear and anger are quite normal. And the more fear and anger you feel towards a negatively oriented entity, the more that entity feels that you have complimented its work. Yeah. अब आओ, तेरे को बताती हूँ. It is up to you to invoke. It is up to you to invoke the power of love in this situation. My favorite contact, a group of entity of many individuals called Ra, has called the positive path the path of that which is, and the negative path, the path of that which is not. Love makes us all one and is all that there is. However, the positive path is based upon an <clears throat> appreciation of the fact, whereas the negative path is based upon a denial of that fact. इस स्थिति में प्रेम की शक्ति का आह्वान करना आप पर निर्भर है। मेरा पसंदीदा संपर्क ra नामक एक कई व्यक्तियों के एक समूह इकाई ने सकारात्मक पथ का को उसका मार्ग मतलब ईश्वर का मार्ग और नकारात्मक पथ को उसका उसका पथ उसका पथ नहीं है मतलब ईश्वर का रास्ता नहीं है कहा है। यहाँ पे गलती है। प्रेम हम सबको एक बनाता है और जो कुछ है वही है वही है। हालाँकि सकारात्मक मार्ग उस तथ्य की सराहना पर आधारित है, जबकि नकारात्मक मार्ग उस तथ्य के खंडन पर आधारित है। चूँकि सार्वभौमिक प्रेम सकारात्मक ध्रुवता का प्राकृतिक वातावरण है, ये अपेक्षाकृत आसानी से उत्पन्न होता है, जो कुछ भी है उसका उसके निर्माता के बारे में सोचकर उस मूल चेतना के लिए अविचलित और संपूर्ण जो कुछ भी है उसका आधार है। ये मूल विश्वास प्रणाली है जिस जिनके चैनल संदेश हमें मिल रहे हैं, कम से कम बहुमत में। सकारात्मक ध्रुवता वाले लोगों के लिए प्यार स्वादिष्ट होता है जब ये गौर जब ये गैर जोड़ तोड़ होता है। हालाँकि नकारात्मक रूप से ध्रुवीकृत प्राणियों को दिया गया गैर छेड़छाड़ बिना शर्त प्यार उनके लिए उतना ही अरि अरुचिरक है जितना कि क्रोध और भय स्वादिष्ट है। जो कुछ हमारे लिए अच्छा है वह उनके लिए बुरा है, क्योंकि वे प्रकाश के मार्ग के ठीक विपरीत विचार करते हैं, इसीलिए उन उनका जब हमला हो तो उन्हें प्रेम और प्रकाश भेजने की जरूरत है। इस प्रकार प्रेम की शक्ति उसकी नियंत्रण करने की क्षमता में उतनी नहीं पाई जाती जितनी कि सकारात्मक चीजों को आनंद से भरने की क्षमता में और नकारात्मक चीजों को छोड़ने की इच्छा से है। Since universal love is the natural environment of the positive polarity, it is relatively easily generated by thinking on the creator of all that there is. For that original consciousness, undistorted and whole, underlies all that there is.
This is the basic belief system of those whose channel messages we are getting, at least in the majority. मतलब हम जिनको चैनल करते हैं, रा की पूरी जो सोशल मेमोरी कॉम्प्लेक्स है, उन सबका ये कहना है कि प्रेम ही सब कुछ है और प्रेम से ही आ, सही तरफ ध्रुवीकरण होता है दूसरों की सेवा की तरफ, और उसी से सारी सारा ब्रह्मांड, सारी रचयिता की रचना बनी हुई है। और प्रेम जो है वो बहुत प्यारा है, बहुत स्वादिष्ट है उन लोगों के लिए, बहुत अच्छा लगता है, मीठा लगता है, जहां पर उसे मरोड़ा तरोड़ा नहीं जा रहा, जहां प्रेम को मरोड़ा तरोड़ा नहीं जा रहा, मतलब प्रेम से किसी से कुछ करवाना वो प्रेम नहीं है, पर किसी को बिना किसी सेल्फिश मोटिव के, मतलब किसी, हिंदी में क्या कहते हैं, अ, प्रेम दिखाना और उनसे अपने स्वार्थ के लिए कुछ करवाना, वो प्रेम नहीं है। However, non manipulative unconditional love, जहां पर शर्तें हों, वो प्रेम नहीं है। Uh, unconditional love given to negatively polarized beings is as distasteful to them as anger and fear are delicious. जो नकारात्मक ऊर्जा के लोग हैं, ओरायन है बेसिकली, प्याज लहसुन है, उनको जितना गुस्सा, डर मीठा लगता है ना, उतना ही प्रेम कड़वा लगता है, दूर भागते हैं वो उससे। Um, all that is good to us is evil to them, for they are perceiving the exact opposite of the path of light. क्योंकि जो हमें अच्छा लगता है या दूसरों की सेवा के रास्ते पर चलने वाले लोगों को अच्छा लगता है, प्रेम मीठा लगता है, वो उन्हें कड़वा इसलिए लगता है क्योंकि हम रोशनी की ओर जा रहे हैं और वो अंधकार की ओर। Thus, the power of love is not found in its ability to control as much as in its capacity to fill positive things with joy and negative things with the desire to leave. प्रेम की जो शक्ति है वो किसी को कंट्रोल करने में नहीं है जितना उनको आजादी या अपनी स्वेच्छा से जीने की आजादी में जो खुशी मिलती है उसमें है। Sending unconditional love to a negative entity who greets you psychically is much like sending a bouquet of spoiled flowers. ये नकारात्मक <laughs> लोगों को प्रेम देना या ईश्वर की प्रेम और रोशनी देना ऐसा है जैसे दूसरों की सेवा वाले रास्ते पर चलने वाले लोगों को सड़े हुए फूल देना।
The smell is malodorous and sickening to the recipient, who promptly turns on his heels and vacates the premises. Uh, <laughs> or having realized it is the receiver of a positively oriented psychic, psychic greeting. Um, who promptly turns on its heels, और इस वजह से वो भाग जाता है उल्टे पांव और उस जगह को छोड़ देता है जब उसे एहसास होता है कि मैं जिसको कंट्रोल करने की कोशिश कर रहा हूं वो तो प्रेम के, ईश्वर के प्रेम और रोशनी के रास्ते पर चल रहा है। However, you cannot send love. एक नकारात्मक इकाई को बिना शर्त प्यार भेजना जो मानसिक रूप से आपका स्वागत करती है, खराब फूलों का गुलदस्ता भेजने जैसा है, गंध अप्रिय है और प्राप्तकर्ता के लिए बीमार है जो तुरंत अपनी एड़ी को चालू उल्टे पैर भागता है और उस जगह को खाली कर देता है। ये महसूस करने के बाद कि ये सकारात्मक रूप से उन्मुख मानसिक अभिवादन का रिसीवर है। हालांकि आप प्रेम नहीं भेज सकते ताकि इकाई चली जाए। आप प्रेम नहीं भेज सकते ताकि इकाई चली जाए। ये सशर्त प्रेम है और इसलिए नकारात्मक उन्मुख संस्थाओं के दिलों को बहुत प्रिय है। यदि आप इस प्रतीत होने वाले विरोधाभास के बारे में सोचते हैं तो उन रिश्तों को देखें जहां दो लोग प्यार के माध्यम से एक दूसरे को नियंत्रित करने की कोशिश कर रहे हैं, हस्बैंड एंड वाइफ। ये कभी भी सुंदर नजारा नहीं होता है। नियंत्रण और प्रेम परस्पर विरोधी ताकतें हैं। However, one cannot send love in order that the entity will go away. मतलब अगर आप ये सोच के क- उसको प्यार भेज रहे हैं कि अच्छा मैं तुझे प्यार भेजता हूँ तू चला जा, तो वो शर्त वाला प्यार हुआ। This is conditional love and as such is very dear. और उन लोगों को ये बहुत पसंद है, अच्छा भेजते रहो, तो तुम चाहते हो कि हम चले जाएं। तो <clears throat> if you wonder about this seemingly contradiction, look at relationships where two people are trying to control each other through love. It is never a pretty sight. Control and love are conflicting forces. Control करना और प्रेम देना ये दो उल्टी चीज चीजें हैं। Unconditional love should be sent to the entity which is greeting you. जब वो आए नकारात्मक ऊर्जा आपको परेशान करने, तो उसको यही बोलो, I love you, love, lots of love. ये मत बोलो अच्छा मैं तुझे प्यार भेजती हूँ तू चला जा।
Um, unconditional love should be sent uh, to the entity which is greeting you. It should then be sent separately and consciously to the greeting itself. फिर जो भावना उसने आपके अंदर पैदा की है, चाहे वो डर है या गुस्सा है, उस भावना को आप प्रेम भेजो। Love should also be sent to yourself और फिर खुद को प्यार भेजो that you may have the grace to forgive the intrusion and forget it completely ताकि okay I didn't know this ताकि आप खुद को माफ करो और ये जो हुआ उसको पूरी तरह से भूल जाओ। खुद को भी माफ करना होता है, खुद को भी प्यार भेजना होता है कि that is shadow work. This is called shadow work. जो बोलते हैं ना कि अपने आप को इंसान कैसे सुधारे, तो ये शैडो वर्क है। मुझे गुस्सा आया, आ, ठीक है, मुझे गुस्सा आ रहा है, मैं अपने गुस्से को प्रेम भेजती हूँ, मुझे गुस्सा दिलाने वाले को प्रेम भेजती हूँ, उसके बाद मैं इस गुस्से को जो मेरे अंदर है उसको प्रेम भेजती हूँ, और मुझे गुस्सा महसूस हो रहा है उसके लिए गिल्टी फील होने के बजाय मैं खुद को प्रेम भेजती हूँ, क्योंकि आखिरकार मैं इंसान हूँ और ये हो रहा है, ठीक है, कोई बात नहीं। I love myself, I love you, I love you, I love you to that person. तो अपने माइंड में इमेजिन करो अपने दिल से वाइट लाइट उस इंसान को जाते हुए या उसको जाते हुए। उसके बाद वो गुस्सा है, डर है, जो भी है, उसको अपने सामने किसी रूप में अ, देखो। वो पत्थर हो सकता है, अ, कोई भयानक कलर हो सकता है, ब्लैक, कोई स्मोक हो सकती, कुछ भी हो सकता है, कोई भूत प्रेत अ, अ, लग सकता है आपको कि मेरे अंदर से निकल के बाहर आ, तू कैसा है, मैं तुझे देखूं। उसे अपने मन में देखो और फिर उसे अपने दिल से प्यार भेजो। उसके बाद खुद को प्यार भेजो और फिर उसे भूल जाओ, उसके साथ कॉर्ड कटिंग करो। It is always well to conclude with an inner statement of fidelity to the point of view which you have come to hold and a form of thanksgiving that is meaningful to you and to the Creator for giving you this opportunity to learn. My God, that is a very big lesson for me. Um, जो आपका अभिवादन कर रही है उसे बिना शर्त प्यार भेज जाना भेजा जाना चाहिए। फिर इसे अलग से और सचेत रूप से ग्रीटिंग को भी भेजा, संदेश को भी भेजा जाना चाहिए, मतलब उस भावना को अपने आप को भी प्यार पे भेजा जाना चाहिए कि आपके पास घुसपैठ को माफ करने और इसे पूरी तरह से भूलने की कृपा हो। यह हमेशा अच्छा होता है कि आप उस दृष्टिकोण के प्रति निष्ठा के आंतरिक कथन के साथ समाप्त करें जिसे आप धारण करने के लिए आए हैं और धन्यवाद का एक रूप जो आपके लिए सार सार्थक है सार्थक है और निर्माता को आपको सीखने का यह अवसर देने के लिए। Thank you God for teaching me that I need to control my anger, I need to control myself, I need to be patient, and I need to operate out of love and light. Thank you, God. Um, यदि आप उनसे निपटने के तरीके के ज्ञान के बिना मानसिक अभिवादन के अनुभवों की एक श्रृंखला से गुजरते हैं, I am so sorry, मैं बिजी हूँ, आप पंद्रह मिनट बाद आ जाना। प्रार्थना 404। हाँ हाँ, सॉरी, दिस वाज इम्पोर्टेंट. यदि आप उनसे निपटने के तरीके के ज्ञान के बिना मानसिक अभिवादन के अनुभवों की एक श्रृंखला से गुजर रहे हैं, तो ये एक कांटेदार समस्या का एक अत्यंत सरलीकृत उत्तर प्रतीत हो सकता है। ये सरल है, हालाँकि ये प्रभावी भी है। बस याद रख-, रखें कि हर समय आपको सबसे पहले अपने बारे में ज्ञान की आवश्यकता होती है, अपने बारे में, ताकि आपको विश्वास हो सके कि आप कौन हैं। अपने दृष्टिकोण के अनुरूप सकारात्मक ध्रुवता की खोज में ऊर्जावान रूप से लगे रहें और सबसे बढ़कर सेवा के लिए प्रतिबद्ध हों। एक बार जब आप अपने आप को अच्छी तरह से व्यक्त करने की भावना रखते हैं, तो आपने खुद को इस तरह से स्थापित किया है कि मानसिक अभिवादन से निपटना विश्वास और इच्छा का एक सरल अनुप्रयोग बन जाता है। आपको प्रेम की शक्ति में विश्वास होना चाहिए। आप जो प्रेम की चेतना के सेवक हैं और आपके पास नकारात्मक संस्थाओं से अभिवादन का जवाब देने के लिए प्रेम का उपयोग करने की इच्छा होनी चाहिए। आ, क्योंकि इच्छा शक्ति के बिना अपने लिए खेद और अनदेखी के सामने शक्तिहीन महसूस करने का एक बड़ा प्रलोभन है। यदि आप सकारात्मक को प्रसारित करने से नहीं डरते हैं तो नकारात्मक का नकारात्मक का शांति से सामना करने से ना डरें। If you have gone through a series of experiences of psychic greeting without having the knowledge of how to deal with them, this may seem like an extremely oversimplified answer to a thorny problem. अगर आपको ये सब बातें नहीं पता थी कि इन चीजों को कैसे हैंडल करना है, मुझे नहीं पता थी, तो आपको ऐसे लगेगा कि हाँ ये तो बड़ा आसान है, बहुत बड़ी परेशानी का हल मिल गया। हाँ आसान है, बहुत असरदार भी है, लेकिन मुश्किल भी है।
याद रखो कि सबसे पहले आपको किस चीज की जरूरत है कि आप खुद को पहले समझें और आपको खुद पे भरोसा हो कि हाँ आप इसे कर सकते हो, और आप अपनी ऊर्जा अ, को सही रास्ते पर, दूसरों की सेवा, सही और गलत तो कुछ नहीं होता, दूसरों की सेवा के रास्ते पर अ, जाना चाहते हो और चाहे कुछ भी हो जाए आप उसी रास्ते पर अड़े रहोगे, टिके रहोगे अपनी सोच और अपने कर्मों के द्वारा दूसरों की सेवा की तरफ। दूसरों की सेवा मतलब कि उनसे नाराज ना होना, गुस्सा ना करना भी होता है। और जब the dealing, once you have your feeling of self well articulated, you have positioned yourself in such a way that dealing with sick psychic greetings becomes a simple application of faith and will. और जब आप खुद को जान लोगे, खुद को समझ लोगे और खुद पे भरोसा करोगे तो आप में एक ताकत आ जाएगी कि इस तरह के एंटिटीज की अगर कोई आ, कोई संदेशा आता है या वो आप पर हावी होने की कोशिश करते हैं तो आपको सिर्फ विल, अपनी आत्मशक्ति और अपने भरोसे पर टिके रहना है और उस वही आपकी शक्ति है। सब्र, आपको प्रेम की शक्ति के ऊपर भरोसा होना चाहिए। Uh, you must have faith in the power of love. Who you who are servants of the consciousness of love, आप जो प्रेम के uh, सेवक हैं, uh, and you must have the will to use love to uh, respond to respond to a greeting for, और आपके पास आपको ये याद रहना चाहिए और आप में आत्मविश्वास होना चाहिए और आत्मशक्ति होनी चाहिए कि इस तरह की चीजों का सामना आप सिर्फ प्रेम से करें। बड़ा मुश्किल है। For without willpower, there is a great temptation to feel sorry for yourself and powerless in the face of the unseen. क्योंकि अगर आत्मशक्ति नहीं होगी तो ऐसे प्रलोभनों के सामने आपको खुद पर तरस आएगा और बिल्कुल कमजोर महसूस करोगे ऐसे अनदेखे अनजान इकाइयों के अस्तित्वों के सामने। और अगर आपको पॉजिटिव सकारात्मक ऊर्जाओं को चैनल या उनके लिए माध्यम बनने से डर नहीं लगता तो ऐसे लोगों से भी डरने की कोई जरूरत नहीं है। आ, काफी लंबा है, मेरे ख्याल से मैं यहीं रोक देती हूँ क्योंकि मुझे पता है अभी पाँच दस मिनट में कोई आ जाएगा और फिर ये तो पाँच दस मिनट में होने नहीं वाला। Okay, I will stop here. I will take another, कहाँ गया?
That was my nephew, by the way. Okay, I will see you soon with uh, the next part of chapter 4. Thank you. Thank you for tolerating me.